Hello friends, welcome to Life Experience Education. आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं RRB Group D previous year question paper के part general awareness and current affairs को। ये हमारा previous year question paper series general awareness का क्लास नंबर फिफ्थ है। ये जो क्वेश्चन पेपर है RRB Group D 24 September 2018 का शिफ्ट फर्स्ट का ये क्वेश्चन पेपर है। टारगेट क्या है हमारा? Mission Railway पार। साथ ही में ये क्वेश्चन पेपर जो है टोटल क्वेश्चन 100 मार्क्स पूछे जाते हैं और इस तरीके से आपको 90 मिनट का टोटल ड्यूरेशन रहता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। Dash has retained his men's singles title by winning 2018 Australian Open, यानी कि किसने 2018 ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतकर अपने पुरुष एकल खिताब को बरकरार रखा है। तो ये जीतने वाले 2018 का ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने वाले पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? रोजर फेडरर, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखिए अब ये तो 2018 का क्वेश्चन है, तो अब जो करंट में चलेगा 2020 के आसपास ही पूछा जाएगा। तो 2020 का ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने। और फिर उसके बाद होता है फ्रेंच ओपन, ये राफेल नडाल ने जीता है। और विंबलडन इस बार हुआ नहीं है, किसके कारण? कोरोना कोरोना वायरस के कारण। और फिर होता है यूएस ओपन, तो ये जीता है डोमिनिक थीम ने। तो ये चारों भी आपको याद रखना है। कौन कौन से होते हैं? एक तो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, उसके बाद होता है फ्रेंच ओपन, और उसके बाद है विंबलडन, और लास्ट होता है यूएस ओपन। तो ये चारों ये हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनसे एक ना एक क्वेश्चन जरूर बनता है। तो ये चारों आपको याद रखना है और किसने जीता है ये भी आपको याद रखना है। और इस बार 2020 में विंबलडन हुआ नहीं है, ये भी आपको याद रखना है। सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day Major Dhyanchand birthday is celebrated as national sports sports day in India, यानी कि मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन को भारत में किस दिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अगस्त 29, यानी कि 29 अगस्त को यह मनाया जाता है। तो बी इसका हो जाएगा correct answer. Question number third है, which among the following nations won 2016 Kabaddi World Cup men's category, यानी कि निम्नलिखित में से किस राष्ट्र ने 2016 कबड्डी विश्व कप पुरुष वर्ग में जीता है? तो ये जीता था किसने? भारत ने, यानी कि इंडिया ने ये जीता था। तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और इसी के साथ इंडिया जो है थर्ड टाइटल ये जीता था। और कब कब जीता है? 2004 में जीता है, फिर 7 में जीता है और उसके बाद 16 में जीता है। तो ये आपको तीन टाइटल याद रखना है, इंडिया ये जीता है। ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was honoured with the Icon Award at the London Film Festival in 2018, यानी कि कौन 2018 में लंदन फिल्म समारोह में आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो किसको सम्मानित किया गया था? इरफान खान को किया गया था। तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifth, where was the forty eighth international film festival of India held in 2017, यानी कि 2018 में भारत का 48वां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये आयोजित किया गया था कहाँ पर? गोवा में। तो सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब बात है गोवा की, तो गोवा के बारे में हम बात करें, गोवा का कैपिटल क्या है? पणजी। तो ये तो सबको आपको पता ही है। अब बात करते हैं गवर्नर की, तो ये है भगत सिंह कोश्यारी और चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रमोद सावंत हैं चीफ मिनिस्टर। और इसके साथ ही जो बात करें हम आगे की, 2019 में fiftieth international film festival of India मनाया गया था और ये भी कहाँ पर? गोवा में ही आयोजित किया गया था। फिफ्टी फर्स्ट के बारे में बात करें, fifty first international film festival ये कहाँ पर मनाया जाएगा? ये 2021 में जनवरी में ये कहाँ पर मनाया गया है? ये भी गोवा में ही मनाया गया है। तो इतना कुछ आपको याद रखना है, ठीक है। सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following Veda mentions about music, यानी कि निम्नलिखित वेद में से कौन संगीत के बारे में उल्लेख करता है? तो यहाँ से हम बात करें, हमारे चार वेद हैं। पहले तो फर्स्ट है ऋग्वेद। ऋग्वेद है ये, इसमें कलेक्शन ऑफ ह्यूमंस है, यानी कि स्थितियों का संग्रह है। स्थिति जो होती है इन्हों इनका संग्रह है ऋग्वेद में। उसके बाद आता है सामवेद। सामवेद इसमें बताया गया है जो स्तुतियां हैं उनको एक फॉर्म में गाया जाए, किसके फॉर्म में? ट्यून्स के फॉर्म में, जिससे कि म्यूजिक बनता है। तो यहाँ से इंडियन म्यूजिक की उत्पत्ति हुई है, ये हम बोल सकते हैं। और एक बुक ऑफ मेलोडी भी इसको कहा जाता है, किसको? सामवेद को। फिर आता है यजुर्वेद। यजुर यजुर्वेद इसमें डील्स की गए हैं रिचुअल्स का, एनिमल्स का, सेक्रीफाइसेस का इसमें बताया गया है। फिर अथर्ववेद आता है और इसमें क्या बताया गया है? मेडिसिन्स के बारे में बताया गया है अथर्ववेद, और इसी से बना है आयुर्वेदा। तो ये भी आपको याद रखना है, चारों वेद हैं और किस किस से रिलेटेड हैं ये भी याद रखना है। तो जो म्यूजिक है ये मेंशन किया गया है किसमें? सामवेद में, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following activities active actively participate in the campaign against the Narmada valley project, यानी कि नर्मदा घाटी परियोजना के खिलाफ अभियान में निम्नलिखित सक्रिय कार्यकर्ताओं में से किसने सक्रिय रूप से भाग लिया था? तो ये भाग लिया था मेधा पाटकर ने, यानी कि डी इसका हो जाएगा correct answer. Question number eighth है who become the youngest girl in the world.
to conquer Mount Everest and Mount Elbrus, जो कि हाईएस्ट पीक है यूरोप का, यानी कि माउंट एवरेस्ट एशिया का और माउंट एल्ब्रस ये है उच्चतम शिखर कहाँ का, माउंट एल्ब्रस ये है यूरोप का। इसको जीतने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की लड़की कौन बनी है? तो ये बनी है, पहले भी हमने डिस्कस किया है इस क्वेश्चन को, मालवता पूर्णा, यानी कि ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है which India which Indian chess master has clinched the 2018 Tal Memorial Rapid Chess Tournament in Moscow, यानी कि किस भारतीय शतरंज मास्टर ने मॉस्को में 2018 ताल मेमोरियल रैपिड शतरंज टूर्नामेंट जीता है? तो ये जीता था किसने? विश्वनाथ आनंद ने, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इंडियाज फर्स्ट विधान भवन, विधान है ये, Vidhan Bhavan will be established in which of the following states, यानी कि भारत का पहला विधान भवन निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो विधान भवन किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? ये किया जाएगा महाराष्ट्र में, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब साथ ही में बात करें महाराष्ट्र के बारे में, तो महाराष्ट्र का कैपिटल तो आप सभी को पता ही है, मुंबई है कैपिटल। यहाँ पर विंटर कैपिटल भी एक है, क्या है? नागपुर, नागपुर है विंटर कैपिटल। साथ ही में गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी, जो कि दोनों ही प्लेस के हैं, गोवा और महाराष्ट्र के, भगत सिंह कोश्यारी। चीफ मिनिस्टर कौन है? उद्धव ठाकरे। तो इतना कुछ महाराष्ट्र रिलेटेड आप याद रखिए, सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Prime Minister of India can not participate in voting on a no confidence motion against her or his government if she or he, यानी कि भारत के प्रधानमंत्री अपनी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव मत में भाग नहीं ले सकते हैं, प्रस्ताव मतना मतदान में भाग नहीं ले सकते हैं यदि वह है, यदि वह किसके सदस्य हैं, राज्यसभा का सदस्य है, तो वो अपने नो कॉन्फिडेंस मोशन में भाग नहीं ले सकता है, पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है, यानी कि प्रस्ताव मत पर मतदान नहीं कर सकता है। सी हो जाएगा इसका correct answer, is a member of Rajya Sabha. Next question है the union government has lowered interest rate of nine small saving schemes by dash for the April June quarter as compare to the January March quarter, यानी कि ये 2018 का क्वेश्चन है। जनवरी मार्च तिमाही की तुलना में केंद्र सरकार ने अप्रैल जून तिमाही के लिए डैश द्वारा नौ छोटे बचत योजना पर ब्याज दरों को कम, कम कर दिया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इतना कम कर दिया है तो 0.001, ये सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 13 है, as of August 2018 who is the present lieutenant governor of Puducherry, यानी कि 2018 की स्थिति के अनुसार पुडुचेरी की वर्तमान लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? तो 2018 की बात हो रही है तो कौन थी? किरण बेदी हैं पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर।
और 2018 से किरण बेदी ही पौंडुचेरी की गवर्नर है, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Baburnama the autobiography of Babur was composed in, यानी कि बाबरनामा जो है बाबर की आत्मकथा है, इसको किस किस भाषा में रचा गया है? तो इसको रचा गया था टर्किश लैंग्वेज में, यानी कि तुर्की भाषा में, तो बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और साथ ही में बात करें बाबरनामा यानी कि ऑटोबायोग्राफी है, उसकी आत्मकथा है, तो ये किसने लिखी होगी? वो खुद ही ने लिखी होगी, तो ये लिखी थी किसने? बाबर ने ही लिखी थी, तो ये भी आपको याद रखना है, बी है करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है by which of the following acts did the British for the first time introduce the system of indirect election in India, यानी कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने पहली बार भारत में अप्रत्यक्ष चुनाव की प्रणाली शुरू की थी? तो ये स्टार्ट की थी कब? 1892 के दौरान, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। यानी कि indirect election in India start हुआ था 1892 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Rihand river valley project is in, यानी कि रिहांद नदी घाटी परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो ये है हिमाचल प्रदेश में स्थित, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और साथ ही में हिमाचल प्रदेश के बारे में आप बात करें तो कैपिटल है समर कैपिटल शिमला और धर्मशाला है विंटर कैपिटल। ठीक है, गवर्नर है भंडारू दत्ता दत्तात्रेय और सीएम कौन है? सीएम है लिंगप्पा नारायण स्वामी। कौन है? सॉरी, चीफ मिनिस्टर हैं जय राम ठाकुर और यहाँ पर चीफ जस्टिस हैं कौन? लिंगप्पा नारायण स्वामी। तो इतना कुछ आपको हिमालय हिमाचल प्रदेश से याद रखना है। सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state has the traditional dress of man known as Sola और कोटुआ एंड इरी चादर, यानी कि किस राज्य में पुरुषों की पारंपरिक पोशाक शोला या फोटुआ और या फिर एरी चडार के नाम से जानी जाती है? यानी कि ये जो ड्रेस है ये कहाँ पर फेमस है? ये है असम में, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। असम के बारे में बात करें तो कैपिटल क्या है? दिसपुर। दिसपुर है कैपिटल। सर्बानंद सोनोवाल है यहाँ के कौन? सीएम है और गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। साथ ही में असम में कौन सा नेशनल पार्क फेमस है? काजीरंगा नेशनल पार्क असम में फेमस है और ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है और यहीं पर एकमात्र गोल्डन बाघ भी देखा गया है। साथ ही में यहाँ पर देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसको कि अपग्रेड किया जा रहा है नेशनल पार्क में। रायमोना नेशनल पार्क पहले इसे रिपू जंगल के नाम से भी जाना जाता था, ये भी कहाँ पर है? असम में है। साथ ही में पोवा रिजर्व फॉरेस्ट है जिसको कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में अपग्रेड किया जा रहा है। तो इतना कुछ आपको असम से रिलेटेड याद रखना है। सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is the oldest public sector bank of India, यानी कि किस कौन भारत का सबसे पुराने सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक है, यानी कि पब्लिक सेक्टर बैंक है ओल्डेस्ट, तो ये है इलाहाबाद बैंक, यानी कि बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर।
अब बात करें इलाहाबाद बैंक की, तो इसका जो फॉर्मेशन किया गया था ये लगभग 1865 के आसपास किया गया था और उस टाइम पर इलाहाबाद जो नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस था ब्रिटिश इंडिया के टाइम पर। अब बात करें हेडक्वार्टर की, तो ये भी पूछ लिया जाता है हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कोलकाता में है। और कोलकाता से एक क्वेश्चन जरूर बनता है, किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो ये हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है कोलकाता। तो कोलकाता वेस्ट बंगाल में है इसका हेडक्वार्टर। और की पीपल कौन है, यानी कि एमडी एंड सीईओ कौन है, मल्लिकार्जुन राव है इसके एमडी एंड सीईओ। इतना बात याद आपको रखना है इलाहाबाद बैंक से, बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is included in the UNESCO World Network of Biosphere Reserve, यानी कि निम्नलिखित में से कौन यूनेस्को के World Network of Biosphere Reserve में शामिल है। अब पूछा गया है कौन शामिल है, तो Gulf of Mannar, Gulf of Mannar 2001 में शामिल किया गया था गल्फ ऑफ मन्नार। फिर बात करें किसकी, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व की, ये 2000 में शामिल किया गया था। नंदा देवी, नंदा देवी ये 2004 में शामिल किया गया था। और कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व ये 2018 में इसको शामिल किया गया था। तो ये चारों को शामिल किया गया है, यानी कि इसका करेक्ट आंसर जो है इस क्वेश्चन को RRB Group D के द्वारा कैंसिल किया गया था। अब बात करें यूनेस्को की, तो यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. इसका फॉर्मेशन कब हुआ है, 1945 में इसका फॉर्मेशन हुआ है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है, पेरिस, पेरिस फ्रांस में इसका है हेडक्वार्टर। और इसके हेड कौन है, ऑड्रे अजोले। कौन है इसके हेड, ऑड्रे अजोले, अजोले इसके हेड हैं। तो इतना कुछ आपको यूनेस्को से भी रिलेटेड याद रखना है। चारों ही बायोस्फीयर रिजर्व हैं, यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। According to the recent report published by World Steel Association, India has overtaken the US to become the world's dash largest steel producer in 2017। यानी कि वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन द्वारा प्रकाशित हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारत 2017 में दुनिया का सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक बनने के लिए अमेरिका से आगे निकल गया। तो ये कौन से नंबर का, थर्ड नंबर पर ये पहुंच गया है, यानी कि ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। दुनिया का सबसे बड़ा तीसरे नंबर का इस्पात उत्पादक बनने के लिए अमेरिका से आगे निकल गया है, तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो इतना कुछ आज के लेक्चर में हमने सीखा, 20 क्वेश्चन कंप्लीट किए, लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन था। लेक्चर को आप पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और Life Experience Education चैनल को जुड़ने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। साथ ही में हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स है, इंस्टाग्राम, Facebook Page है, Telegram Channel है Life Experience Education नाम से, आप हमें यहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.